वीडियो को बुनाने में बहतरीन साउंड इफेक्ट्स का इस्तिमाल किया गया है तो वीडियो बिना हेड़फॉन के ना देखें वीडियो एंट तक जरूर देखें और अच्छी लगे तो लाइक करके शेयर कर दें मुक्त पीड यानि महाराजा धराज ललिता देत्या सन 319 इसवी भारत में गुप्त सामराजय का दबदबा पढ़ने लगा हर जगह खुशाली थी भारत ने सदी का प्रचंड स्वनकाल देखा धीरे धीरे गुप्तों का परभाव करम होने लगा सन 466 सकंद गुप्त इसवन्ष के आखरी प्रतापी शाशक थे सन 520 इसवी गुप्त कमजोर पढ़ने लगे भारत में बुराईया फिर से जन्म लेने लगी सन 510 भानु गुप्त के शाशनकाल में सती प्रथा का प्रतम साक्षय मिला सन 570 इसवी गुप्त सामराजय का पतन हुआ विश्णु गुप्त गुप्त वन्ष का अंतिम शाशक था भारत का गोल्डन पीरियर्ड समाप्थ हुआ गुप्तों के बाद कई छोटे मोटे शाशक बने लेकिन वो इस विशाल भारत को संभाल न पाए इस सब के बाद सामने आया गुप्तों तरकाल इस काल में जो वन्ष हावी रहा वो था पुषय बूती वन्ष सन 606 महाराजा हर्श वर्धन ने अपने राज में कई नहीं काम किये लेकिन वो इतने प्रभावशाली नहीं थे जितने हमने गुप्त वन्ष में देखे लिकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती अभी तो इतहास में एक और महाराजा धिराज को जन्म लेना था सन 627 दुरलव वर्धन ने कारकोट वन्ष की स्थापना की इस वन्ष में एक ही प्रतापी शाशक हुए जिन्हें ललिता दित्य मुक्तापीड के नाम से जाना जाता है कश्मीर में जन्म ललिता दित्य ने भारत का गोल्डन एरा वापस लाया और भारत को फिर से सोने की चिडिया कहा जाने लगा भारत का चड़ता सूरज देखकर पड़ोसी मुलकों की गंदी नजर इस देश पर पढ़ने लगी अफगानियों ने भारत पर हमला कर दिया इस उमीद में कि वो भारत को जीत लेंगे लेकिन वो क्या जानते थे कि उन्हें अफगानिस्तान ही गवाना पड़ जाएगा राज दरंगिनी में ये साफ साफ लिखा है कि महराजा धिराज ललिता दित्ते ने कैसे कमबोजो और तुर्कों को पराजित किया था कलहन के अनुसार समराट लेत्त दित्ते ने सेंटल इंडिया के प्रचंड राजा येश्व वर्मा को हराया था और उसके बाद उन्होंने तक्षिन और पुर्व भारत पर धावा बोल दिया और उसे अपने अधिन कर लिया ये सिर्फ भारत तक ही नहीं रुके इस सब के बाद इन्होंने चीन पर धावा बोल दिया और आज का तिबबत अपने अधिन कर लिया इन्हें विश्व विजेता और भारत का सिकंदर कहा जाता है आप महराजा दिराज ललिता दित्ते की ताकत का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि आज का भारत, इरान, तुर्की, कैस्पियंसी, साउत रश्या का थोड़ा भाग, कजाकस्तान, उसबेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, भुटान, तिबबत, चाईना ये सब इनके अधिन था इन्होंने अरब्स को पराजित किया था मिडलिस्ट के राजाओं ने समराट ललिता दित्य को हराने की हर कोशिश की लेकिन वो नाकामियाब रहे 12 वी शताबदी में जन्मे इतहासकार कलहन ने ललिता दित्य को विश्व विजेता की उपाधी दी और इनकी अदभूद शप्तियों का वर्णन अपनी राज तरंगीने में किया समराट के उपर कहीं सारे किताबे लिखी गई है चाइना में टांग डाइनेस्ट की दोरान शिंग तांग शू नाम की एक किताब लिखी गई जो की महाराजा धिराज ललिता दित्य का चाइना में प्रभाव बखू भी दिखाती है शिंट तांग शू के अनुसार जब चाइना में टांग वंश पर बाहरी ताकतों ने हमला किया था तब समराट ललिता दित्य ने टांग आर्मी के दो लाग सिपाहियों के रहने खाने पीने की विवस्ता की थी परशिया के इतिहासकार अल बिरुनी ने भी समराट और उनकी शक्तियों का वर्णन अपनी किताब में किया है चीन और इरान जैसे देशों का समराट ललिता दित्य की शक्तियों का वर्णन ये साफ साफ दिखाता है कि वो कितने महान रहे होंगे और उनका कितना प्रभाव रहा होगा इन देशों में कलहन के अनुसार ललिता दित्य ने 36 साल 7 महीने और 11 दिन दुनिया पर शाशन किया था बताते हैं कि जब समराट ललिता दित्य ने महराज येशो वर्मा को पराजित किया था तब येशो वर्मा ने ललिता दित्य के सामने शांती आमन का प्रस्ताव रखा इस संधी का नाम यशो वर्मा ललिता दित्य संधी था लेकिन मित्र शर्मन जो ललिता दित्य के मंत्री थे उन्होंने इस श्रीटी के टाइटल पर आपती जताई उन्होंने कहा कि संधी का नाम यशो वर्मा ललिता दित्य नहीं बलकि ललिता दित्य यशो वर्मा संधी होना चाहिए जीतने वाले का नाम पहले आना चाहिए अपने मंत्री की ये बात सुनकर समराट ललिता दित्य प्रसन हो गए और संधी ना करके यशो वर्मा को उनका राजपाठ लोटा दिया इस खुशी में यशुवर्मा ने खुद को समराट को सौप दिया और उनके मंतरी बन गए जब ललित्ता दित्ते ने भारत को एक करने की महीन छेडी थी तब यशुवर्मा को वो अपने अधीन कर बंगाल की तरफ बढ़े थे जिसमें अनगिनत हाथियों को लेकर उन्होंने बंगाल को रोंध डाला था पुर्व की भूमी और सागर को जीतने के बाद वो साउथ इंडिया की तरफ कूँच कर दिये जहां करनाटा राजवंच बिना उनसे दो-दो हाथ किये उनके समान में जुक कर खड़े हो गए इस समय पूरे दक्षिन पत यानि आज के दक्कन प महाराणी रत्ता का राज था आप रत्ता देवी की ताकत का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इन्होंने विंदाचल परवत पर उबस्टैकल फ्री दर्रों का निर्मान करवाया था और पूरे धक्कन में इन्हें शेरा वाली माता दुर्गा की तरह पूजा जाता था साउत में इतनी शक्ती शाली होने के बावजूत रत्ता देवी ने बिना लड़े अपना राजपाठ लली तादित्ते को सौप दिया था महान समराट ने संपून भारत को ऐसे जोड़ दिया मानो कोई बच्चों का खेल हो दुनिया जीतने के बाद वो उत्तर के अपार शेत्रों की तरफ अकेले निकल पड़े उत्तर में विशाल बंजर भूमी को पार करने के बाद वो एक ऐसी जगह निकल गए जहां उनके अल पता नहीं था कि वो कहां है जब काफी दिनों के बाद भी वो वापस नहीं लोटे तब उनके मंत्रियों ने मिलकर एक योजना बहाई जिसके बाद वो उन्हें डूनने के लिए निकल पड़े महीनों की मशकत के बाद ललिता दित्ते को खोजने में वो समर्थ रहे और उन का नया समराड नियुक्त किया ललिता दित्ते का सपना पूरा हुआ उन्होंने उत्तर में दीन दुनिया से दूर कहीं अकेले जीवन बिता दिया और एक दिन ख़वर आई कि आरे नाका में उनकी मौथ हो गई किसी ने कहा कि भारी मातरा में बरफ गिरने से उनकी मृत्यू हो गई और किसी ने कहा कि उन्होंने खुद का बलिदान दे दिया ताकि वो एक महान समराड के ओधे पर बने रहें उनकी मौत कैसे भी हुई हो लेकिन ये तो सच है कि राजा धिराज महाराज ललित अदित्य एक कुशल शाशक थे उन्होंने पूरे भारत को फिर से एक करके उसमें एकता काहिम कर दी और अपनी बची होई जिन्दगी को अपने लिये जिया और अंत में मुक्त हो गए ऐसे महान वीर समराट के बारे में हर हिंदुस्तानी जान पाए उसके लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और फ्यूचर में ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नौटिफिकेशन ब